हाय एवरीवन, स्वागत है आपका RS creation study channel में। तो आज हम लोग जो है एक short story की समरी डिस्कस करने जा रहे हैं जो कि है engine trouble. और ये जो short story है इसके राइटर हैं R K Narayan. R K Narayan ji की जितनी भी शॉर्ट स्टोरीज होती हैं वो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होती है और इनकी स्टोरीज़ पढ़ने का एक अलग ही मज़ा होता है। तो ये जो स्टोरी है बाकी इनकी स्टोरीज़ की तरह इसकी सेटिंग भी जो है malgudi में रखी गई है, मतलब malgudi जगह का नाम है। तो अब हम जो है स्टोरी की समरी स्टार्ट करते हैं। तो अब ये जो स्टोरी होती है ना, इसको ये जो नरेटर होता है यहाँ पर, ये नरेटर इन लोगों को सुना रहा होता है जो इसके साथ बैठे हुए होते हैं। तो नरेटर इन लोगों को क्या सुनाता है कि कुछ लोग नरेटर को जो है लॉटरी का टिकट खरीदने के लिए कहते हैं, क्योंकि यहाँ पर जो है लॉटरी का टिकट बिक रहा होता है और क्योंकि इन लोगों ने खरीद लिया होता है तो ये नरेटर को भी कहते हैं कि तुम भी खरीद लो। तो नरेटर यहाँ पर कहता है कि मैं जो हूँ ना लॉटरी का टिकट फ्री में भी नहीं लूँगा अगर मुझे कोई फ्री में भी देगा। तो मतलब जो लोग होते हैं वो आश्चर्य से पूछते हैं, ये जो बाकी के लोग हैं, कि ऐसा क्यों, क्या बुरा है लॉटरी के टिकट में, क्या तुम्हें फ्री की चीज़ें पसंद नहीं है? तो अब नरेटर अपनी लाइफ की एक स्टोरी सुनाना स्टार्ट करता है इन लोगों को और कहता है सुनो मेरे साथ क्या हुआ था जब मैंने लॉटरी का टिकट खरीदा था पिछली बार। तो अब नरेटर जो है इस कहानी को सुनाएगा। तो नरेटर कहता है कि यही एक गांव का मैदान है जहां पर एक मेला लगा हुआ था गांव का, और मेले में बहुत सारी गेम्स थी, झूले थे और भी बहुत सारी चीज़ें थी और साथ में लॉटरी भी लगी हुई थी, मतलब लॉटरियाँ भी लगी होती हैं मेले में, आप सबको पता ही होगा जैसे गांव के मेले होते हैं। तो ये जो नरेटर होता है ये अपनी वाइफ के साथ मेले में गया होता है। तो यहाँ पर क्या होता है, इस मेले में जो है लॉटरी का गेम शुरू हो जाता है। लॉटरी में बहुत सारे इनाम होते हैं जैसे पंखा, प्रेशर कुकर, झाड़ू और भी बहुत सारे इनाम होते हैं ऐसे छोटे-छोटे। लेकिन उस लॉटरी में जो है ना एक बहुत बड़ा इनाम होता है जो कि काले कपड़े के पीछे ढक के रखा होता है। मतलब किसी को पता नहीं होता कि इस इनाम में क्या है और इस काले कपड़े के पीछे क्या है, लेकिन सब देखते हैं कि बहुत बड़ा इनाम है और किसी को पता नहीं होता क्या है। तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो हैं मतलब लालच में आकर के उस लॉटरी के टिकट को खरीद रहे होते हैं। तो नरेटर भी इस लॉटरी का टिकट को खरीद लेता है और वो भी इस बड़े इनाम को जीतना चाहता है। लेकिन क्या होता है कि सब जीतना चाहते हैं लेकिन किसी को पता नहीं होता। तो क्या होता है कि नरेटर ही इस बड़े इनाम को जीत जाता है जो कि काले कपड़े के पीछे रखा होता है। लेकिन जैसे ही कपड़ा हटता है तो पता चलता है कि ये जो बड़ा सारा इनाम है ये है एक रोड इंजन। तो अब जब नरेटर इस इंजन को देखता है तो इस इंजन को देख करके शॉक हो जाता है और सोचने लगता है कि मैं इसका क्या करूंगा इतने बड़े इंजन का, मुझे तो ये चलाना भी नहीं आता है और मुझे पता नहीं है मतलब ये चलता कैसे है, और मतलब ये कहता है कि ये कैसा इनाम है। और इसके बाद नरेटर कहता है जो कि होस्ट होता है शो का, उसको कहता है कि मैं इसको कैसे रखूँगा और मैं इसको घर कैसे लेकर के जाऊँगा।
तो यहाँ पर ये जो लॉटरी वाला होता है ये कहता है कि देखिए जो लॉटरी का इनाम होता है ना, इसे घर पर पहुँचाना हमारी जिम्मेदारी नहीं है, ये तुम्हें खुद ही ले जाना पड़ेगा। लेकिन हाँ, मैं तुम्हें इसको जो है यहाँ पर रखने की इजाज़त दे सकता हूँ जब तक कि मेला ख़त्म नहीं होता है, मेला चल रहा है। तो नरेटर पूछता है कि अब ये जो तुम्हारा मेला है ये कब तक चला हुआ है? तो मेले वा ये जो लॉटरी वाला है ये कहता है आज रात तक। तो मतलब ये जो नरेटर होता है इसको और भी ज़्यादा शौक लग जाता है, ये बेचारा फंस गया होता है क्योंकि इसको कुछ समझ में नहीं आ रहा होता है। अब अगले दिन सुबह जब ये जो नरेटर है ये इंजन के पास जाता है और यहाँ पर देखता है कि मतलब इंजन को देखने के लिए जाता है, और तो इंजन के ऊपर जो है एक नोटिस पड़ा होता है जो कि म्युनिसिपल कॉरपोरेशन वालों की तरफ से आया होता है और इसमें कहा होता है कि आपको जो है हंड्रेड रुपीज़ हर महीने का रेंट देना होगा, टैक्स देना होगा, क्योंकि आपने जो है सरकारी प्रॉपर्टी के ऊपर इस इंजन को रखा हुआ है। तो इस नोटिस को पढ़कर नरेटर जो है बहुत टेंशन में आ जाता है क्योंकि हंड्रेड रुपीज़ बहुत ज़्यादा होते हैं। अब नरेटर के पास कोई चारा नहीं होता है, तो इसलिए नरेटर जो है अपनी वाइफ के गहने बेच देता है, अपनी वाइफ से उसके गहने मांगता है और इस इंजन का रेंट भरने के लिए मतलब उन गहनों को बेच करके इसका रेंट भरता है और कहता है कि एक बार मैं इसे बेच दूंगा तो मतलब हमें काफ़ी लाभ होगा। लेकिन उसकी वाइफ उससे काफ़ी नाराज़ हो जाती है क्योंकि उसको मतलब ऐसी फीलिंग आ रही होती है कि ऐसा कुछ नहीं होगा। तो अब जो है नरेटर चाहता है कि वो किसी ना किसी तरह से इस जो ये जो इंजन है इसको सस्ते दामों पर बेच दे, तो ये मतलब इस आफत से अपनी जान छुड़ाए। तो इसके लिए इस इंजन को खरीद बेचने के लिए ये मतलब काफ़ी लोगों को कन्विंस करता है, काफ़ी लोगों को बताता है कि आप खरीद लो, लेकिन इस इंजन, ये जो रोड इंजन है इसको कोई नहीं खरीदता। तो अब क्या होता है, ऐसे ही करके तीन मंथ बीत जाते हैं और इस तरह से वो इंजन अभी भी वहीं पर होता है, उसी जगह पर होता है और जो नरेटर है वो रेंट दिए जा रहा है उस इंजन का। और अब नरेटर जो है क्या करता है, नरेटर के दिमाग में एक आइडिया आता है कि क्यों ना मैं इस इंजन को जो है म्युनिसिपल कॉरपोरेशन वालों को ही बेच दूं। तो जैसे ही ये जो नरेटर है ये इनके ऑफिस में जाता है तो वहाँ पर क्या होता है कि इसकी जो हेड होता है म्युनिसिपल कॉरपोरेशन का, उससे झगड़ा हो जाता है, कुछ ना कुछ इनमें अनबन हो जाती है किसी बात के ऊपर। तो ये जो हेड होता है ना, इसको गुस्सा आता है और ये जो है नोटिस पकड़ा देता है नरेटर को और कहता है कि 24 घंटे के अंदर अंदर अब तुम्हें इस इंजन को इस जगह से हटाना होगा और ये जगह को खाली करना होगा। तो अब ये जो नरेटर है ना, ये बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है, इसको कुछ नहीं सूझ रहा होता। अब ये जो नरेटर है ये अपनी वाइफ के साथ मंदिर जाता है और वहाँ पर जो पंडित होता है उसको पूरी बात बताता है कि ऐसी ऐसी बात है। तभी यहाँ पर ये जो पंडित जी होते हैं ये सुजेशन देते हैं कि मैं तुम्हें मंदिर का हाथी दिलवा सकता हूँ इंजन को वहाँ से हटाने के लिए, अगर तुम चाहो तो। तभी यहाँ पर एक और पंडित भी होते हैं, वो कहते हैं कि अकेले हाथी का काम नहीं है, इसके लिए जो है पचास मजदूर साथ में लगेंगे। तो नरेटर कहता है कि ठीक है, मैं मतलब मजदूर और हाथी लगवा दूंगा, बस ये जो इंजन है ये किसी तरह से वहां से हट जाए।
अब इसके बाद जो है हाथी और जितने भी मजदूर होते हैं वो सब इस इंजन को जो है पूरी ताकत लगा करके घसीटते हैं। इंजन पर एक ड्राइवर भी बिठाया जाता है ताकि वो मतलब उस इंजन को ड्राइव कर सके, जो पहिए हैं उनको घुमा सके। लेकिन इंजन का पहिया घूम ही नहीं रहा होता है, राइट और लेफ्ट सीधा सीधा जा रहा होता है। तो अब क्योंकि जो इंजन है उसका पहिया घूमता ही नहीं है, वो सीधा सीधा एक ही डायरेक्शन में जा रहा होता है, तो ये जो इंजन है वो सामने जाकर के एक दीवार से टकरा जाता है और दीवार को तोड़ देता है। और जैसे ही दीवार टूट जाती है, अब दीवार का मालिक जो है नरेटर को थप्पड़ मार देता है और इसके बाद ही यहाँ पर जो है पुलिस कंप्लेंट हो जाती है और पुलिस आकर के नरेटर को पकड़ के लेकर के जाती है और जेल में डाल देती है। अब ये जो व्यक्ति होता है जिसकी दीवार टूटी होती है वो जो है पुलिस स्टेशन जाता है और नरेटर को कहता है कि अगर तुम यहाँ से छूटना चाहते हो तो तुम्हें मेरी दीवार बनानी पड़ेगी और जो इंजन है वो मेरे आंगन से हटाना पड़ेगा। तो नरेटर जो है इस बात को मान जाता है। इसके बाद इंस्पेक्टर नरेटर को जो है रिहा कर देता है इस शर्त पर कि उसे जो है एक महीने के अंदर अंदर उस दीवार को बनवाना पड़ेगा, नहीं तो उसे फिर से जेल में डाल दिया जाएगा। तो अब जो नरेटर होता है वो घर जाता है और घर पर जाने के बाद वो जो है अपनी वाइफ का एक और गहना बेच देता है, क्योंकि उसको जो है हाथी के मालिक और मज़दूरों को और ड्राइवर को पैसे देने होते हैं और हाथी की वैसे भी पाँव घायल हो गया होता है, तो इस कारण से वो लोग पैसा मांग रहे होते हैं, तो ये पैसा दे देता है। तो नरेटर की वाइफ अब जो है बहुत ज़्यादा नाराज़ हो जाती है और अपने बच्चों के साथ जो है मायके चली जाती है और कहती है कि जब तक तुम इस रोड इंजन को बेचोगे नहीं, हम वापस नहीं आएंगे तब तक। इसके बाद एक रात क्या होता है, जब नरेटर घर पर अकेला होता है तो जब वो सोया होता है तो एकदम से बहुत तेज़ भूकंप आता है और नरेटर जो है बेड पर से नीचे गिर जाता है और सारी चीज़ें आसपास की गिर जाती है। तो हर चीज़ को ये भूकंप हिला देता है, बहुत ज़ोर का भूकंप आता है। और भूकंप की वजह से सारे गांव वाले जो है अपने अपने घरों से बाहर निकल जाते हैं। नरेटर भी घर से बाहर जाता है और देखता है कि इंजन जो है अपनी जगह पर नहीं होता है। तो तभी जो है नरेटर को बहुत ज़्यादा टेंशन हो जाती है कि कहीं किसी और की घर की दीवार तो नहीं उड़ा दी मेरे इंजन ने। तो जो नरेटर है वो इंजन को ढूंढने लग जाता है लोगों के साथ। तो अब जो नरेटर है और बाकी लोग हैं वो देखते हैं कि वो जो इंजन है वो नाले में गिर गया है भूकंप की वजह से। अब ये जो नाला है ना, ये उसी व्यक्ति के घर के सामने होता है जिसकी दीवार टूटी हुई होती है। तो ये जो व्यक्ति होता है ये नरेटर को कहता है कि प्लीज़ आप इसको, ये जो इंजन है इसको यहाँ से मत हटाइए, क्योंकि ये जो गंदा नाला है इसकी वजह से हर वीक, हर हफ्ते मेरे पास जो है नोटिस आता है म्युनिसिपल कॉरपोरेशन का, लेकिन तुम्हारे इंजन ने जो है इस गंदे नाले को बंद कर दिया है, मेरा काम हो गया है, मैं टूटी हुई जो दीवार है ना मेरे घर की, तुम्हें उसका पैसा देने की ज़रूरत नहीं है, वो मैं खुद ही अपने पैसे से बना लूँगा। तो नरेटर भी क्या करता है, इस मौके का फ़ायदा उठाता है और नरेटर कहता है कि अब मैं इस इंजन को यहीं नहीं छोड़ सकता हूँ क्योंकि मेरे बहुत सारे पैसे लग गए हैं इसके ऊपर, तीन सौ रुपये तीन सौ रुपये मैंने जो है म्यूनसिपल कॉरपोरेशन को रेंट भरा इसका और सौ रुपये हाथी और मज़दूरों को दिया, पच्चीस रुपये ड्राइवर को दिए। इसके कारण से मतलब मेरी जो वाइफ है वो भी मुझसे बहुत ज़्यादा नाराज़ हो गई है, तो मैं अब इसको यहाँ पर नहीं छोड़ सकता हूँ, मुझे बहुत ज़्यादा लॉस हो चुका है। इसके बाद ये जो व्यक्ति होता है ये नरेटर को कहता है कि आ, मैं जो हूँ तुम्हारे सारे पैसे दे दूंगा, जितने भी पैसे तुम्हारे लगे हुए हैं, लेकिन प्लीज़ तुम इस इंजन को यहाँ से मत हटाओ। तो इस तरह से फाइनली जो नरेटर होता है उसको रोड इंजन से छुटकारा भी मिल जाता है और सारा का सारा जो कर्जा होता है वो भी चुक जाता है यहाँ पर। तो नरेटर जो है यहाँ पर अपनी कहानी को ख़त्म करता है सुना करके लोगों को। तो अब इस कहानी को ख़त्म होने के बाद जब नरेटर ख़त्म कर देता है तो यहाँ पर जो आसपास लोग होते हैं वो नरेटर की इस बात के ऊपर मतलब बिलीव ही नहीं कर रहे होते हैं, उसकी इस कहानी के ऊपर बिलीव ही नहीं कर रहे होते हैं, इसको कह रहे होते होते कुछ भी बोल रहे हो तुम, मतलब पहले तो इनाम जीत गए और ऐसा ऐसा हो गया, और बहुत ही आश्चर्य से कहते हैं कि ऐसा कैसे हो सकता है, आप मतलब ऐसे ही फेंक रहे हो। तभी इन लोगों के सामने से जो लॉटरी का इनाम होता है ना, रोड इंजन, इस बार भी इनके सामने से एक रोड इंजन गुजर रहा होता है जो कि लॉटरी का ही इनाम होता है। तभी नरेटर कहता है, जो नरेटर होता है तो कहता है कि भगवान करे कि इस बार तुम भी अपनी लॉटरी में इंजन ही जीतो। तो यहाँ पर जो है ये इस स्टोरी की एंडिंग हो जाती है इस सेंटेंस के साथ। तो अगर आपको ये स्टोरी पसंद आई होगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए और मिलते हैं ऐसी किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। Bye bye.